साथ्यों मुख्यमंत्री के रुप में मेरी पहली दिवाली और भूकम के बाद कच्च के लोगों के लिए भी पहली दिवाली, मैंने उस दिवाली को नहीं मनाया। मेरी सरकार के किसी मंत्री ने दिवाली नहीं मनाई थी, और हम सब भूकम के बाद कि वो पहली दिवाली अपनों की याद आने की बहुत स्वाभाविक थी सीदी, मैं आपके बीच आके रहा, और आप जहनते हैं, मैं वर्षों से दिवाली बॉर्डर पे जाके, सीमा पर जाके, देश के जमानों के साथ बिताते आया हूँ, लेकिन उस वर्ष मैंने वो मेरी परंपरा को छोड़ करके, भूकम पीडितों के साथ दिवाली मनाने के लिए मैं उनके बीच रहने के लिए आया था, मुझे आद है, मैं पूरा दिन चोबारी में रहा था, और फिर शाम को ट्रम्बो गाउं चला गया था, मेरे साथ, मेरी केबिनेट के सारे सदस्या, गुजरात में जहां जहां भूकम के आदमा आपदाई थी, वही जाकर के उन्होंने दिवाली के दिन, सब दुख में सरिक हुए थे, मुझे आद है, मुश्किल भले उन दिनों में, मैंने कहा था, और बड़े आत्म विश्वास के साथ कहा था, कि हम आपदा को आउसर में बदल के रहेंगे, मैंने ये भी कहा था, आपको जो रण दिखता है न, उस रण में, मुझे भारत का तोरण दिखता है, और आज जब मैं कहता हूँ, लाल कीले से कहता हूँ, पंदरा अगस को कहता हूँ, कि 2047 भारत डेवलप कंट्री बनेगा, जिनोंने मुझे कच्छ में सुना है, देखा है, 2001-2002 भूकम के उस कालखन में, विप्रित परिस्षिदी में मैंने जो कहा था, वाज आपकी आखों के सामने सत्य बन करके उपना हुआ है, इसलिए कहता हूँ, आज हिंदुस्तान आपको बहुत कुछ कमिया नजर आती होगी, 2047 में मैं आज सपना देख रहा हूँ दोस्तों, जैसा 2002 में मौत की चादर ओड करके भूजब हमारा कच्छ था, तब जो सपने देख करके आज करके दिखाया, 2047 में हिंदुस्तान भी करके दिखायेगा। अगर कच्छ के लोगों ने, भूज के लोगों की भूजाओं ने, इस पूरे छेत्र का काया कल्प करके दिखाया है। कच्छ का काया कल्प भारती नहीं, बलकि पूरे विश्व के बड़े सिक्षा संस्थानों के लिए, रिसर्च इस्टिटूट के लिए एक रिसर्च का विश्य है। 2001 में पुरी तरह तबाह होने के बाद, कच्छ में जो काम हुआ है, वो अकल्पनिया है। कच्छ में 2003 में करांदी गिरु शाम जी कृष्ण बर्मा उनिवर्सिटी बनी, तो वही 35 से भी जादा नए कॉलेजों की स्थापना की गई है। इतने ही नहीं, इतने कम समय में एक हजार से जादा अच्छे नए स्कूल बनाए गए। भूकम में कच्छ का जीला अस्पताल पूरी तरह जमिन दोज हो गया था। आज कच्छ में भूकम विरोधी आधूनिक अस्पताल है। दोसे से जादा नए चिकित सा केंदर काम कर रहे हैं। जो कच्छ हमेशा सूखे की चपड में रहता था। जहां पानी जीवन की सबसे बड़ी चुनोती थी। वहां आज कच्छ जीले के हर घर में नर्वदा का पानी पहुंचने लगा है। हम कभी आस्था और सध्धा के नाते गंगाजी में स्नान करते हैं। यह मुनाजी में शर्यू में और नर्वदाजी में भी और यहां तक कहते हैं कि नर्वदाजी तो इतनी पवित्रता है कि नाम समरन से पुन्य मिलता है। जिस नर्वदाजी के दर्शन करने के लिए लोग यात्राएं करते थे, आज ओ मान नर्वदाजी कच की धर्ती पर आई है। कोई कलपना नहीं कर सकता था कि कभी टपर, फतेगड़ और सुबाई बांधों में भी नर्वदाजी का पानी पहुंच सकता है। लेकिन ये सपना भी कच के लोगों ने साकार करके दिखाया है। जिस कच में सिंचाई परियोजनागी कोई सोच नहीं सकता था। वहाँ हजारों चेक डेंस बनाकर, सुजलाम सुपलाम जलब यान चलाकर, हजारों हेक्टर जमीन को सिंचाई के दारे में लाया जा चुका है। झाल